आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम ईवीएस के जो कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक न्यूज़ में चल रहे हैं, न्यूज़ में हैं रिपोर्टें कुछ, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट टॉपिक है हमारा एयर क्वालिटी इंडेक्स, ठीक है, हवा की क्वालिटी का इंडेक्स। ये जो इंडेक्स है ये लॉन्च लॉन्च होता है 2014 में। इसका क्या है, one number one colour one description. अगर ऐसे पूछे कि one number one colour one description किसके रिलेटेड है, तो एयर क्वालिटी इंडेक्स के। ये जो डेली एयर क्वालिटी के बारे में बताता है, ये इंडेक्स क्या करता है, कोई मंथली या ईयरली नहीं, डेली एयर क्वालिटी के बारे में बताता है। इसमें इस इंडेक्स में हम कितने पोल्यूटेंट को कवर करते हैं, एट, ठीक है। कितने पोल्यूटेंट को हम कैलकुलेट करते हैं, आठ पोल्यूटेंट को। अब हम देखते हैं कौन-कौन से, और ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, आपको स्टेटमेंट दे देंगे, ठीक है। अब देखो ग्राउंड लेवल ओजोन, दो टाइप की ओजोन होती है, एक ग्राउंड लेवल और एक स्ट्रेटोस्फेयर। जो स्ट्रेटोस्फेयर वाली होती है वो हार्मफुल नहीं होती, ग्राउंड ग्राउंड वाली जो होती है वो ज़्यादा हार्मफुल होती है। और पी एम टेन, प्रधानमंत्री टेन नहीं, particulate matter ten, P M two point five, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ammonia, lead. Very important, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड को इंक्लूड नहीं किया है। कौन कौन से हैं, ओजोन है ग्राउंड लेवल की, P M ten, two point five, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ammonia, lead, ठीक है। अब सेंट्रल जो पोल्यूशन बोर्ड है उन्होंने इस इंडेक्स को कलर भी दिया और कुछ कैटेगरी में डिवाइड किया है। कितनी कैटेगरी है, one two three four five six. Pollutant कितने हैं, एट, और कैटेगरी कितनी है, सिक्स। कलर भी देख सकते हो आप, और साथ में ऐसे ही पूछ सकते हैं ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी में जो आता है वो गुड होता है, फिफ्टी वन से हंड्रेड तक सेटिस्फिकेट, हंड्रेड से two hundred moderate, two hundred से थ्री हंड्रेड पुअर, और थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड वेरी पुअर, और फोर हंड्रेड से फाइव हंड्रेड सर। फर्स्ट और लास्ट, ज़ीरो से फिफ्टी गुड, ठीक है, और फोर हंड्रेड वन से फाइव हंड्रेड सब। कितने कैटेगरी हैं, सिक्स। पोल्यूटेंट कितने हैं, एट। कार्बन डाइऑक्साइड है, नो। ओजोन कौन सी है, ग्राउंड लेवल की।
अब उसके बाद इसके रिलेटेड, ठीक है, अब हमने एयर क्वालिटी इंडेक्स पढ़ा, लेकिन वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट भी प्रोड्यूस करता है, निकालता है कौन? स्विस ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, कौन निकालता है? स्विस ऑर्गेनाइजेशन। बहुत इंपॉर्टेंट है, work world air quality report कौन प्रोड्यूस करता है? स्विस ऑर्गेनाइजेशन। इस बार की जो रिपोर्ट है उसमें देखा जाए तो हमारा जो भारत है, इंडिया है, उसकी थर्टी, तीस पोल्यूटेड सिटी है। ये जो स्टैटिक पोर्शन है इसको देख लेना, थर्टी पोल्यूटेड सिटी है हमारी इंडिया की, और बात कर रहे हैं सिटी की। World quality, world air quality report के अकॉर्डिंग इसमें हम किसको देखते हैं? पार्टिकुलर मैटर 2.5, ठीक है, ऐसे भी पूछ सकते हैं किसको देख के हम जजमेंट करते हैं, पार्टिकुलर मैटर 2.5। और कौन प्रोड्यूस करता है? स्विस ऑर्गेनाइजेशन। इंडिया की कितनी सिटी पोल्यूटेड है? थर्टी, तीस। अब इंडिया के सिनेरियो में हम देखते हैं क्या क्या है। 2019 से लेके 2020 तक 15%, ठीक, और सबसे हाईएस्ट में कौन है? दिल्ली, जो हमारी कैपिटल है। यहाँ पे आप देख सकते हो Delhi has been listed tenth most polluted city and top polluted capital in the world, top polluted capital city in the world. अब ऐसे पूछें कि वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में सबसे गंदी कैपिटल कौन सी है, टॉप में कौन सी आती है? हमारी कैपिटल दिल्ली। उसके बाद सेकंड जो है Ghaziabad, second most polluted city in the world. हाय रब्बा, देखो हमारे इंडिया का क्या बुरा हाल है। ठीक है, वर्ल्ड के हिसाब से हम देखते हैं तो जो दिल्ली है वो वर्ल्ड की मोस्ट कैपिटल सिटी है। उसके बाद ढाका, ढाका किसकी कैपिटल है? बांग्लादेश की। उसके बाद उल उलान बतार मंगोलिया की कैपिटल थर्ड नंबर पे। फोर्थ नंबर पे अफ़गानिस्तान की कैपिटल काबुल, और उसके बाद पाँचवें नंबर पे कतर की कैपिटल दोहा। फर्स्ट पे इंडिया की कैपिटल, सेकंड में बांग्लादेश की कैपिटल ढाका, थर्ड पे मंगोलिया की capital Ulan Bator, Afghanistan fourth number पे जिसकी कैपिटल काबुल है, और कतर दोहा फिफ्थ नंबर पे। World country ranking, Bangladesh most polluted country. Country में सब, पहले हमने कैपिटल पढ़ा, अब कंट्री में सबसे गंदी कौन है? बांग्लादेश। उसके बाद पाकिस्तान, ठीक है, उसके बाद इंडिया, इंडिया तीसरे नंबर पे है। अब सिटी में, सिटी में है चाइना की होतान, ठीक है, और उसके बाद गाजिया प्रदेश, गाजिया उत्तर प्रदेश का। सिटी में हम सेकंड नंबर पे हैं, वर्ल्ड में हम थर्ड नंबर पे हैं और कैपिटल में हम टॉप में, वन टू थ्री, तीन पोजीशनें तो हमने ले ही ली। इसके बाद हम कुछ और इंफॉर्मेशन देते हैं, जो फर्स्ट फंक्शनल स्मोक टावर, ठीक है, स्मोक टावर, स्मोक टावर कहाँ पे है, कहाँ पे इस्टेब्लिश किया है? दिल्ली, दिल्ली में आनंद विहार, ठीक है, इंस्टॉल वहाँ किया। और tallest air purifier, air purifier कहाँ किया है? चंडीगढ़ में। इसके रिलेटेड एक पोर्टल भी बनाया हुआ है, क्या नाम है पोर्टल, ऐसे पूछें अगर प्राणा, प्राणा किसके रिलेटेड है? तो एयर क्वालिटी इंडेक्स के रिलेटेड है। प्राणा किसके रिलेटेड है? एयर क्वालिटी इंडेक्स के लॉन्च किया है N C A P, national council air, इन्होंने लॉन्च किया है। इनका टारगेट क्या है, क्यों लॉन्च किया है, कुछ टारगेट होगा, तो इनका टारगेट है ट्वेंटी से थर्टी परसेंट हमने डिस्क्रीज कर, डिक्रीज़ करना है particular matter two point five and ten को टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक। उसके बाद एक और है सफ़र। सफ़र की फुल फॉर्म है system air quality weather forecasting, और ये मेट्रोपॉलिटन सिटी के लिए है, ठीक है। सफ़र भी एयर, एयर क्वालिटी और वेदर फोरकास्टिंग के लिए। ये कुछ करंट रिसेंट थी ईवीएस के रिलेटेड। फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लगे तो please like share and comment. Thank you.